परन्तु उनसे शिवजी का अपमान सहा नहीं गया। इससे उनके हृदय में कुछ भी प्रबोध नहीं हुआ। जहा संत, शिवजी और लक्षमिप्ती श्री विष्णो भगवान की निंदा सुनी जाए, वहां ऐसी मर्यादा है कि यदि अपना वश चले तो उस निंदा करने वाले की जीप काट ले और नहीं तो कान मून कर वहां से भाग जाए। और मेरा यह शरीर दक्षी के वीर्य से उत्पन्न है। इसलिए चंद्रमा को ललाट पर धारन करने वाले व्रिषकेतु शिवजी को हृदय में धारन करके मैं इस शरीर को तुरंत ही त्याग दूँगी। ऐसा कहकर सती जी ने योगागनी में अपना शरीर भस्न कर डाला। सारी यग्यशाला में हाहाकार मच गया। सती का मरन सुनकर शिवजी के गण यग्य विधवन्स करने लगे। यग्य विधवन्स होते देखकर मुनीश्वर भिगुजी ने उसकी रक्षा की। ये सब समाचार शिवजी को मिले, तब उन्होंने क्रोध करके वीरभद्र को भेजा। उन्होंने वहाँ जाकर यग्य विधवन्स कर डाला और सब देवताओं को यतोचित फल, दंड दिया। दक्ष की जगत प्रसिद्ध वही गती हुई, जो शिवद्रोही की हुआ करती है। यह इतिहास सारा संसार जानता है, इसलिए मैंने संक्षेप में वर्नन किया।